आप लोग ने भी कहा है कि भाई जब कांग्रेस सपा भी टीम है, टीएमसी भी टीम है, तो कांग्रेस क्या है?
देखिए, हम लोग तो लगातार हमारे नेता आदरणीय लालू प्रसाद जी तो महागठबंधन समान विचारधाराओं की पार्टियों को एकजुट करके लोकतंत्र बचाने की, संविधान बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। लेकिन कांग्रेस में कुछ लोग आरएसएस के घुसे हुए हैं और वो कमजोर कर रहे हैं असली लड़ाई को। बिहार के प्रभारी ने जब से बयान ये दिया है, उसके बाद से तो ये स्पष्ट हो गया कि Bhakt Charan Das जी कांग्रेस के प्रभारी कम, BJP NDA के भक्त ज्यादा हैं। तो ऐसे ही लोगों के कारण ये कांग्रेस की दुर्गति हो रही है। आदरणीय लालू प्रसाद जी, आदरणीय सोनिया गांधी जी, श्री राहुल गांधी जी, श्री tejashwi yadav जी ये बात करके लड़ाई को लड़ रहे हैं, उसको कुछ लोग कमजोर कर रहे हैं, नाव में बैठकर नाव को छेद कर रहे हैं, नाव में कांग्रेस की नैया डुबाएंगे फिर से ये लोग। ऐसे लोगों को कांग्रेस पार्टी, हम तो मांग करेंगे, ऐसे लोगों को कांग्रेस पार्टी कान पकड़कर पार्टी से निकाले, तभी कांग्रेस पार्टी 2024 के चुनाव में मजबूती से लड़ेगी। अगर ये भ्रम है कांग्रेस को तो 543 पर कांग्रेस लड़के BJP को हटा दे सत्ता से। क्षेत्रीय दलों का जो ताकत है उसको कांग्रेस पार्टी को समझना चाहिए, जमीनी हकीकत कि क्या हैसियत है कांग्रेस की। आदरणीय लालू प्रसाद जी ने कल ही कह दिया कि जमानत जब्त कराने के लिए कांग्रेस को वहां हम दोनों सीट देते। ये दोनों सीटों पर RJD अपार मतों से जीत रही है, किसी पार्टी का जमानत नहीं बचने वाला है। 2 नवंबर को पता चल जाएगा।
लेकिन अचानक कांग्रेस को जिस तरीके से साइड भी कर दी, ऊपर से कल लालू जी कहे कि इन दोनों को देते तो दोनों सीट हार जाते, जमानत जब्त हो जाती।
नहीं, ये तो आदरणीय लालू प्रसाद जी तो राजनीति के सबसे बड़े डॉक्टर हैं, उनको ये पता है कि ये दोनों सीट कांग्रेस को अगर एक भी सीट दिया जाता तो वहां जमानत नहीं बचती। ये सच्चाई है। कांग्रेस की सभाओं में जाकर देख लीजिए, कुछ लोग नहीं जुट पा रहे हैं। जो कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं वो भी RJD को वोट दे रहे हैं। तो कांग्रेस क्या करेगी? जो हमारे विरोधी हैं, कांग्रेस के बहुत नेता, ये प्रमाण है कि nitish kumar जी के इशारे पर अनाप शनाप बयानबाजी करते रहे हैं। तो इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। जनता का मूड और मिजाज बन गया है कि वो सीधे दो धाराओं के बीच में लड़ाई है, सूच सच और झूठ और गरीबी और अमीरी के खिलाफ। तो इस लड़ाई में जनता ने तय कर लिया है, सभी जाति धर्म के लोग RJD के उम्मीदवार को भारी मतों से जिता रहे हैं।
लालू जी के आने से कितना फायदा लग रहा है?
देखिए, आदरणीय लालू जी करिश्माई नेता हैं और गरीबों के, मजदूरों के, शोषितों, वंचितों के, अकलियतों के मसीहा हैं और अपने मसीहा को देखने के लिए बेकरार थी जनता। अब वो इस उपचुनाव में आए हैं, उनका कदम तीन वर्षों, लगभग तीन वर्षों के बाद बिहार की धरती पर पड़ा है और दोनों सीटों पर वो चुनाव प्रचार करने जाएंगे तो हमारा मार्जिन और चार गुना ज़्यादा बढ़ेगा। जमानत विरोधियों की बचेगी नहीं, ये तय है। और बिहार की राजनीति में भूचाल आना भी तय है। आदरणीय लालू प्रसाद जी के पटना आने के बाद ये तय है कि NDA इस डबल इंजन सरकार की नैया डगमगा गई है और किसी भी समय बिहार में सत्ता परिवर्तन हो सकता है।
ABP news आपको रखे आगे।